दोस्तो दुनिया का सबसे खतरनाक टैंक T40 नर्मार्टा है रूस ने अपने इस टैंक को सबसे पहले दुनिया के सामने 2015 में अपनी विक्टित रेट के साथ पेश किया था दुनिया का सबसे खतरनाक टैंक T-40 नर्मार्टा बिना कुरू मेंबर के अपने निसाने पर गोले दागने में शक्षम है T-40 नर्मार्टा टैंक रूची सेनका मुख्य टैंक है यह है टैंक 127 के कैनन से लेट है जिसकी वज़े से यह 10 से 12 राउंड 15 मिनट की दर से गोले दागने में शक्षम है इस टैंक के मदब से एंटी एरग्राफ मिसाइल को फायर किया जाता है जो दुस्मन के हेलिकोप्टिर चोटे ड्राउन को मार गिराने में शक्षम है दोस्तो भारत का सबसे खतरनाक टैंक T-90 टैंक है इसे जिसम के नाम से भी जाना जाता है यह है एक जन्री टैंक है इसे रूस ने बनाया था यह है थर्ड जन्रेशन के शेनी में आने वाला एक टैंक है इसमें T का मतलब टैंक से है और 19 का मतलब इसके संसे है 1990 के दसक में है बनाय गया था, साल 1992 में पहली बार रूस ने इसे दुनिया के फामने पेश किया था T-19 टैंक के गिंपी दुनिया के आधुनिक टैंकों में होती है, इसे तीन लोगों का क्रू मेंबर चलाता है, कमांडर, गनर और ड्राइवर कमांडर सबसे उपर होता है, टैंक से कहा निशाना लगाना है, कैसे निशाना लगाना है, यह चैकरने के जिम्मेदारी कमांडर के होती है गनर का जिन्मा निशाना लगाने के लिए गोले मिसाइल और राकेट को शेक करना होता है वहें ड्राइवर का काम टैंक को चलाना होता है साल 2001 में भारत में पहली बार रूस से T-90 टैंक खरीदने का सोधा किया था अभी भारत के पास लगवग 1640 T-90 टैंक हैं जिन T-90 टैंकों को भारत में असेंबल किया गया है उन्हें विस्म का नाम दिया गया है दुस्मन से बचाव के लिए T-90 टैंक में केशिक एक्स्प्लोजिव एक्टिव आर्मर होता है आसान बासा में कहें तो यह टैंक की बलड तूज जैकेट होती है दोस्तों टैंक से एक मिनट में 800 गोलियां चलाई जा सकती है जो दो किलोमेटर देन सेट के हलिकोप्टर को मार गिराने में सकता है इसके लिए टैंक में सबसे ओपर N-C एरक्राप्ट दन लगे होती है थीन आएंजी टैंक में धर्मल इमेजर होता है धर्मली में जब सवीर से निकलने वाली गर्मी के आधार पर काम करता है जिसके ज़िए दिन और रात में चुपे हुए 6 किलोमेटर दूरी तक मुझूद दुस्मन को आसानी से देखा जा सकता है इस टैंक में मिसाइल ओटोमेटिकली लोड होती है यानि कि एक बार निसाना लगाने के बाद दोबारा रोकेट या मिसाइल को लोड करने की ज़रूरत नहीं होती टैंक में एक राउंड में 7 मिसाइल छोड़ी जा सकती है T-19 टैंक से 4000 मिटर तक की देन तक मिसाइल दागे जा सकती है 19 टेंक मैजानी इलाकों रेजिस्टान दलदली जमीन और पानी के अंदर भी चल सकता है 5 मिटल पानी के गहराई तक यह आसानी से काम कर सकता है